सर्वनाम सर्वनाम की परिभाशा संग्या के स्थान पर इस्तमाल होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं सरल शब्दों में सर्व सब नामों, संग्याओं के बतले जो शब्द आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं जैसे मैं, तू, वह, आप, कोई, यह, यह, ये, वे, हम, तुम, कुछ, कौन, क्या, जो, सो, उसका, आधी. सर्वनाम की आविश्यक्ता मैं, तू, वह, आप, कोई, यह, ये, वे, हम, तुम, कुछ, कौन, क्या, जो, सो, उसका, आधी. सर्वनाम शब्द है अन्य सर्वनाम शब्द भी इन्ही शब्दों से बने हैं, जो लिंग, वचन, कारक की दृष्टी से अपना रूप बदलते हैं. संग्या के बार-बार प्रयोग से वाक्य का सौंदर्य नश्ट हो जाता है. सर्वनाम शब्दों के प्रयोग से इस दोश को दूर किया जा सकता है, और वाक्य का सौंदर्य भी बना रहता है. उधारण सीता कल गाव जा रही है सीता ने अपना सारा सामान बांध लिया है सीता अपनी बड़ी बहन के साथ जाएगी सीता ने गाव के बारे में बहुत कुछ सुना है सीता का बहुत मन था गाव जाने का उप्युक्त उधारन में सीता नाम का लगातार इस्तमाल हुआ है जो की काफी अटपटा लग रहा है साथ ही गाव शब्द भी दोहराया गया है इन शब्दों के स्थान पर सर्वनाम शब्द का उप्योग कर सकते हैं जो सुनने और पढ़ने में सही लगेंगे जैसे सीता कल काउं जा रही है उसने अपना सारा सामान बांथ लिया है वो अपनी बड़ी बहन के साथ जाएगी उसने वहां के बारे में बहुत कुछ सुना है उसका बहुत मन्था वहां जाने का उसने वो वहां उसका ये सभी सर्वनाम शब्द हैं जो संग्या यानी सीता और गाओं के स्थान पर प्रयोग हुए हैं दूसरा सर्वनाम शब्दों के इस्तमाल से हम आदर और अनादर के भाव को व्यक्त करते हैं जैसे आप आदर के लिए प्रयोग होता है और तू अनादर के लिए सर्वनामशब आश्रित वाक्यों को प्रधान वाक्यों से जोड़ने का कार्य भी करते हैं जैसे वह सुन्दर नित्य करती है सो उसे उफार दिया गया यहां वह सुन्दर नित्य करती है को सो शब्द उसे उफार दिया गया इस बाक्य से जोड़दे का कारे कर रहा है